आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello guys, हमें इस क्वेश्चन में बोला है कि यूजिंग distance formula, ठीक है, distance formula का यूज करके हमें शो करना है कि ये जो तीन पॉइंट है ए बी सी हमारे क्या है, collinear है, ठीक है, ये हमें प्रूफ करना है। तो देखो सबसे पहले ए बी का लेंथ निकाल लेते हैं, ठीक है। तो ए बी का लेंथ हमारा क्या हो जाएगा, रूट अंडर, ये देखो x two minus x one का होल स्क्वायर होता है plus y two minus y one का whole square plus z two minus z one का होल स्क्वायर होता है, ऐसा कुछ होता है हमारा distance formula, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये क्या हो जाएगा, x2 हमारा ये है, अगर मैं इसको x1, y1 और z1 बोलूँ तो सिमिलरली ये x2, y2, z2 है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो x2 minus x1 मतलब माइनस वन, यहाँ पे मैं लिखता हूँ माइनस वन और माइनस थ्री, ठीक है, माइनस ऑफ माइनस थ्री का whole square plus y two मतलब फाइव माइनस टू का होल स्क्वायर प्लस ये क्या हो जाएगा nine minus four, nine minus four का होल स्क्वायर। तो ये हमारी वैल्यू क्या आ गई, यहाँ से हमारे देखो ये लिखा हुआ है माइनस वन प्लस थ्री मतलब प्लस टू लिखा हुआ है, तो प्लस टू का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा four plus five minus two मतलब थ्री का whole square nine plus nine minus four मतलब फाइव, फाइव का होल स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो ये देखो twenty nine, twenty nine plus nine मतलब तो ये अंडर रूट थर्टी एट लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये ए बी हो गया हमारा। अब देखो अगर मैं यहाँ से ए सी निकाल लूँ, ठीक है, तो ए सी निकाल लो या तो बी सी निकालो, चलो बी सी निकालते हैं अपन। तो यहाँ पे बी सी हमारा क्या हो जाएगा, one minus of minus one मतलब टू, तो टू का स्क्वायर मतलब फोर प्लस यहाँ पे देखो एट माइनस फाइव का होल स्क्वायर मतलब थ्री का होल स्क्वायर और थ्री का होल स्क्वायर नाइन होता है, ठीक है। और ये क्या लिखा फोर्टीन माइनस नाइन मतलब फाइव, फाइव का होल स्क्वायर मतलब ट्वेंटी फाइव। तो ये देखो ये वैल्यू हमारी क्या आ गई, ये, ये भी वैल्यू हमारी आ रही अंडर रूट थर्टी एट, ठीक है। तो ए बी और बी सी, अगर अपन ए सी निकाल लें, अगर मैं यहाँ पे ए सी का लेंथ निकाल लूँ तो वो क्या हो जाएगा, देखो ए सी यहाँ से निकाल लूँ तो ये one minus of minus three मतलब फोर, तो फोर का होल स्क्वायर मतलब सिक्सटीन प्लस ये देखो एट माइनस टू यानी कि सिक्स, तो सिक्स का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा थर्टी सिक्स प्लस हमारा देखो लास्ट वाला जो था फोर्टीन माइनस फोर, तो फोर्टीन माइनस फोर मतलब टेन, टेन का होल स्क्वायर हंड्रेड, तो ये हंड्रेड लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये वैल्यू हमारी क्या आ गई, देखो सिक्स और सिक्स ट्वेल्व, थ्री एक फोर और एक फाइव और ये वन, तो वन फिफ्टी टू अंडर रूट में लिखा हुआ है, ठीक है। इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ ना two under root two times under root thirty eight, ठीक है। तो ये हमारी ए सी आ गई, ठीक है। अब देखो अगर मैं ए बी और बी सी को जोड़ दूँ, ठीक है, ऐड कर दूँ, मैं बोल रहा हूँ अगर मैं A B plus B C कर दूँ तो वो देखो हमारा ए सी के इक्वल आ रहा। देखो ए बी का लेंथ हमें मालूम था, वो था अंडर रूट थर्टी एट, और बी सी भी था हमारा अंडर रूट थर्टी एट। इन दोनों को ऐड करो, वो आ रहा two under root thirty eight और वही हमारा ए सी है, ठीक है। यानी कि इन दोनों को जोड़ने के बाद ये हमारा तीसरा आ रहा। तो मैं यहाँ पे बोल पाऊंगा कि ये तीनों कहीं ना कहीं एक ही लाइन में लाई कर रहे हैं। ये जो पॉइंट है ए, बी और सी हमारे एक ही लाइन में लाई कर रहे हैं, ठीक है। और एक चीज़ अपन और बोल सकते हैं कि जो ए सी का मिड पॉइंट है वो हमारा बी होने वाला है, ठीक है। तो अगर ये तीनों एक ही लाइन में लाई करेंगे तो इसका मतलब ए बी सी पॉइंट हमारे क्या हो जाएंगे, कोलिनियर। इसलिए मैं लिखूंगा A B C are collinear, ठीक है। Thanks.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।